थर्ड ग्रेड अध्यापक भरती लेवल बन 21,000 पदों के दस्तावे सत्यावन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है अंतिम परणाम जो है वो आने को है और इस पर सुप्रीम कोड के पैसले का क्या असर रहने वाला है तो इस वीडियो में हम यही बात जो है वो करने वाले हैं तो दिहान से जो है वो आप सुनिये का यदि आप लोग चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल वटन को पैस कर लें जितनी भी वीडियो मेरी बनती है वो सबी जो है वो आप लोगों तो समय कर आती हूं ताकि आप लोगों की जौब जो है वो जल से जल्द लग सके ठीक है तो आप लोग जो है वो सरकारी नौकरी के साथ साथ अगर जौब ढून रहे हैं तो बिल्कुल मेरे चैनल पर आप लोगों को समय पर मिलेगी इसके लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइ वीडियो में सब ही जो हम आप लोगों को मिलेंगे तो चलिए बात कर लेते हम यहां पर अंतिम परणाम पर जो है सुप्रीम कोर्ट के फैसले का क्या असर रहने वाला है इन 21,000 पदों पर तो बहुत अच्छे से जो है वो दिहान से सुनिएगा अध्यापक लेवल बन के 21,000 की भरती में जो है वो अब तेजी आएगी अभी जो बीड वर्सिज बीटीसी जो विवाद हुआ है और सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है तो उसका जो है वो यहां पर क्या असर पड़ेगा तो देखिए कोर्ट के निर्ने से इस पर जो है वो कोई असर नहीं पड़े इसमें केवल BSTC वालों से ही आवेदन लिये जाएंगे और भरती के अटकने की संभावना जो है वो बिल्कुल नहीं रहेगी बीड वालों के पास लेवल वन की पातरता भी नहीं इस निर्ने से प्रदेश की भरतियों पर कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि पहले से ही प पातरता का रीट प्रमान पत्र जो है वो जारी नहीं किया गया BSTC वालों के पास रीट लेवल वन की पातरता का प्रमान पत्र है तो ऐसे में जो ये पद हैं तो बिल्कुल सेफ हैं यहां पर इनका कोई असर नहीं होगा सूप्रीम कोट के फैसले का क्योंकि यहां पर अग तो यहाँ पर जो है वो बिलकुल परेशानी state level में नहीं होगी राजिस्थान state level में तो यहाँ पर जो है केवल level 2 के परणाम जो है वो B.A.D. वालों के लिए आए हैं तो B.S.T.C. वालों के पास जो हो केवल REIT level 1 की पातरता क प्रमान पत्रों है और इस वज़े से इस भरती पर कोई असर नहीं होगा ठीक है तो यहां पर BSTC वाले जो है वो बिल्कुल सेफ है अब जैसे ही कोई latest news आती है level 1 की level 2 की या first grade second grade भरती की तो वो सारी सूचना है जो है वो मैं आप लोगों तक जो है वो बिल्कुल जल से जल पहुंचाने की पूरी कोशिश रहेगी मेरी थैंक यू